हेलो फ्रेंड्स तो आज जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं कल आप लोगों को नंबर्स के बारे में बताऊंगी। ग्रामर में नंबर्स को वाहिद जमा कहते हैं, यानी कि सिंगुलर प्लूरल। अब यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि मैंने यहाँ पे कुछ लिखे हुए हैं, ये सिंगुलर है और ये सारे प्लूरल हैं। फर्स्ट वन है कैट, कैट का होगा कैट्स। सेकंड वन है शूज़, सॉरी शू, प्लूरल होगा शूज़। थर्ड वन है थर्ड वन है चीफ, उसका प्लूरल होगा चीफ्स। फोर्थ वन है हुफ, इसका प्लूरल प्लूरल होगा हुफ्स। फिफ्थ वन है आई, सॉरी आई, इसका प्लूरल है आईज। सेकंड सिक्स वन है टॉय, इसका होगा टॉयज। फिर है branch, branches, match, matches, brush, brushes, fox, foxes, country, countries और नाइफ, नाइफ्स, यानी कि अच्छा। ओके फ्रेंड्स, कुछ प्लूरल ऐसे भी होते हैं जिन जिधर सिर्फ S, E S, I E S, S E S, I E S और वी ई एस। ओके, अब वी ई एस जो है वो अभी जो एस है ये किसी के साथ भी आ सकता है। ओके, लेकिन ये जो ई एस है ये हमेशा S, C H, S H, X और ओ के साथ ही यूज होता है। ओके, लेकिन ये जो आई ई एस है ये हमेशा वाई के साथ यूज होता है। Okay, and third and last one is Y E S. Y E S जो है वो हमेशा एफ के साथ यूज होता है, जैसा कि मैंने आपको नाइफ लिख के दिखाया था। ठीक है, अब यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे एफ है तो इसका हो गया था ये देखिए। ओके, तो अब मैं आपको बताऊंगी कंपाउंड नाउन के बारे में। ओके, कंपाउंड नाउन हमेशा उसके उसके पास भी सिर्फ एस आता है। ओके, अब जैसे मैं यहाँ पे लिख देती हूँ क्लास फेलो। ओके, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ क्लास फेलो।
क्लास फेलो ओके तो इसका होगा क्लास फेलोज ये जो फेलो है ओके इसका आ जाएगा फेलोज ठीक है? अब सेकंड वन ले लें, हम लोग लिख लेते हैं सेकंड वन वुमेन वो मैन इनके बीच में गैप नहीं होता ओके अब यहाँ पे आप लोग देख लें, ठीक है? यहाँ पे है ए यूज़ हो रहा है ओके लेकिन यहाँ पे जब मैं लिखूँगी तो यहाँ पे वो मैन यूज़ होगा, यानी कि ई यूज़ होगा। ए जो है हमेशा मैन और वुमेन में आ, सिर्फ़ सॉरी प्लूरल कह रही हूँ सिंगुलर के लिए यूज़ होता है ओके लेकिन प्लूरल के लिए मैन में और वुमेन में हमेशा ई यूज़ होता है ओके एंड नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं वोवल्स में जो नाउन होते हैं ठीक है? वोवल्स नाउन अब मैं आपको बताऊँगी वोवल्स नाउन के बारे में। वोवल्स नाउन ठीक है? अब वोवल्स नाउन में हम लोग देख लें फुट फुट ठीक है? अब यहाँ पे आई ई ओ जो होते हैं वोवल्स हमें पता है। वोवल्स हम लोग कहते हैं ए ई आई ओ यू को राइट अब यहाँ पे ये जो फुट है, इसके अंदर ओ आर है ओ हमारा वोवल है तो इसका होगा प्लूरल हमारे पास। यहाँ पे डबल ओ की जगह डबल ई आ जाएगा ओके नेक्स्ट हम लोग दूसरा लिख ले, देख लेते हैं माउस ओके अब यहाँ पे हमें ई भी वोवल है और यू भी वोवल है आई भी वोवल है राइट तो इसका हो जाएगा mice okay M I C E mice mouse का माइस इसी तरह हम लोग देख लेते हैं टूथ। अब यहाँ पे भी ये डबल ओ आ रहा है तो इसका हो जाएगा सॉरी इसका हो जाएगा यहाँ पे आ जाएगा तीत डबल ई आ जाएगा, ठीक है? जहाँ पे डबल ओ यूज़ होगा या ओ यूज़ होगा, वहाँ पे आ जाएगा ई। ओके फ्रेंड्स तो मैंने अभी आपको English में नंबर्स के बारे में सारा इंट्रोडक्शन दे दिया। ओके तो अब मैं आपको वाहिद जमा बताऊँगी।
ओके ओके फ्रेंड्स तो मैं अब आपको उर्दू में बताऊंगी कुछ, ठीक है। फर्स्ट वन है सजदा, इसका होगा जमा सजूद। ओके, सेकंड वन ले लेते हैं हम, आ, क्या लूँ, सेकंड वन हम ले लेते हैं हाल, इसका होगा अहवाल। ओके, उसके बाद हम लोग ले लेते हैं जिस्म, इसका होगा अजमाइश। ओके, और और हम ले लेते हैं फ़र्द, इसका होगा अफराद।